हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code में। और इस वीडियो के अंदर हम स्पेशली बात करेंगे shadcn और थोड़ा सा हम बात करेंगे nextjs के बारे में। तो मेरा ये मानना है कि हमें कभी ना कभी तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स पे जाना ही पड़ेगा, और कब तक हम आखिरकार सिर्फ डीएसए, इंटरव्यू प्रिपरेशन, 20 लाख का पैकेज, 50 लाख का पैकेज और इन्हीं सब पे बात करते रहेंगे। कभी तो हमें इंजीनियरिंग लेवल पे बात करनी पड़ेगी, कभी तो हम इंजीनियरिंग स्टैंडर्ड्स को इंटरनेशनल लेवल पे मीट करेंगे, क्योंकि इंटरनेशनल जो कम्युनिटी है यूट्यूबर्स की, आपने देखा होगा बहुत सारे इंग्लिश के अंदर है, वो तो हाई एंड टॉपिक्स पे बात कर रहे हैं, डॉकर पे भी कर रहे हैं, कुबरनेटीज पे भी कर रहे हैं, गिटहब एक्शंस पे भी कर रहे हैं, shadcn पे भी कर रहे हैं। लेकिन हम कब तक इस छोटी सी हमारी जो hindi बोलने वाली कम्युनिटी है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ डीएसए की बातें करते रहेंगे? वो भी करेंगे, वो भी करेंगे और जम के करेंगे, लेकिन कभी ना कभी तो हमें भी इस तरह की हाई एंड टॉपिक्स पे बात करनी पड़ेगी जहां हम nextjs को ले रहे हैं, shadcn को ले रहे हैं और इन लाइब्रेरीज को ऑन द गो सीख रहे हैं। तो इसी बारे में ये वीडियो है। ये वीडियो आपके लिए कंप्लीटली मोर देन इनफ है एक सेल्फ गाइड स्टार्ट करने के लिए कि किस तरह से shadcn आपकी हेल्प करता है, कैसे आप shadcn को सीख सकते हैं, आपकी कैसे सीएसएस की प्रॉब्लम काफ़ी हद तक shadcn खत्म कर देता है। पूरी तो नहीं करेगा बट ऑलमोस्ट 80 टू 90% खत्म कर देता है। तो बस इसी के बारे में पूरा वीडियो है। हम इंजॉय करेंगे आप ऑफिशियली और अनऑफिशियली वीडियो है, थोड़ा सा ऐसा रॉ रहेगा क्योंकि हम इंजॉय करते ही रहते हैं चाय पे। इस वीडियो का जो हमारा कमेंट टारगेट है वो थोड़ा सा मैंने बढ़ाया है, करीब 600 और 60 कमेंट्स। हाँ जी, 600 और 60 comments within 24 hour of launch of this video. तो मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि आप लोग इसी तरह से सपोर्ट दिखाएंगे और इसी तरह से हम हाई एंड बातों पे भी अपनी चर्चाएं कर पाएंगे। तो shadcn है क्या? तो shadcn है क्या, इन सब के बारे में हम एक्चुअली में ऑन द गो पे ही पढ़ेंगे, shadcn की वेबसाइट से ही पढ़ेंगे। बट एक छोटा सा आपको ओवरव्यू दे दूं। आपने कई बार react में एप्लीकेशंस बनाई होगी, फ्रंट एंड में एप्लीकेशन बनाई होगी और वहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत आई होगी कि कार्ड्स किस तरह से बनाऊं, वो कार्ड्स थोड़े अच्छे नहीं दिख रहे हैं, बटन्स कैसे बनाऊं, वो बटन्स थोड़ा सा अच्छा नहीं दिख रहा है, या फिर कोई बना बनाया बटन मुझे मिल जाए तो मेरा हम काम कर लें। तो इन्हीं सब के ऊपर एक्चुअली में component लाइब्रेरीज होती है, बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं। shadcn उनमें से वन ऑफ द मोस्ट अभी के तौर पे पॉपुलर library है। ये बनी है रेडिक्स के ऊपर, जो आपको काफ़ी एक्सेसिबिलिटी देती है। अब आपको रेडिक्स सीखने की ज़रूरत नहीं है और काफ़ी कुछ यूज़ करती है टेलविंड सीएसएस का, तो आपको ज़्यादा टेलविंड सीखने की ज़रूरत नहीं है। बने बनाए कंपोनेंट्स है, लाओ कॉपी पेस्ट करो और सीधा काम में लो, ऐसा कुछ मामला है इसका। और बड़ी फैंटास्टिक library है, आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा इसके अंदर, क्योंकि मुझे भी बहुत आया था, तो ऑब्वियस सी बात है आपको भी आएगा ही। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले सीधा चलते हैं shadcn की वेबसाइट पे, थोड़ा सा वहीं एक्सप्लोर करेंगे, उसके बाद एक फन प्रोजेक्ट बनाएंगे। हाँ जी, nextjs की शुरुआत करेंगे। डिटेल वॉक थ्रू तो नहीं है ये nextjs का, वो किसी और वीडियो में हम देखेंगे, बट आपको काफ़ी आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से मामला चलता है अपना। ठीक है, तो चलिए ऑन द गो एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को। कमेंट्स का टारगेट मत भूलिएगा, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है चाय के बाद में, चाय तो सबसे टॉप मोस्ट ज़रूरी है। तो शेयर करते हैं आपके साथ में स्क्रीन को, और सबसे पहले हम चलते हैं गूगल पे। स्क्रीन शेयर हो जाओ भाई प्लीज़। हाँ जी, ये आ गई हमारी स्क्रीन।
ओके, तो थोड़ा सा इधर शिफ्ट हो जाते हैं। ओके जी, तो ये आ गई हमारी स्क्रीन और बस छोटा सा एडजस्टमेंट कर लें हम यहाँ पे ताकि चीज़ें हमें भी दिखती रहे कि आपको सही से व्यू हो रहा है नहीं हो रहा है चीज़ों का। ओके, जस्ट एक मिनट दीजिए। ओके, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हमें चाहिए nextjs की एक एप्लीकेशन हम बना लें। तो nextjs की एप्लीकेशन किस तरह से बनाई जाती है, क्या होती है, उसका भी बेसिक ओवरव्यू आप देख लोगे, फिर shadcn पे तो चलना ही है। तो nextjs एक्चुअली में आ, किन लोगों को देखना चाहिए? देखिए, nextjs ना एक फुल स्टैक फ्रेमवर्क है। अब फुल स्टैक का मतलब है यहाँ पे आप बैकएंड भी लिखते हो, एपीआईज भी लिखोगे, काफ़ी एपीआई राउट्स भी लिखोगे और फ्रंट एंड भी इसके अंदर लिखते हो, तो mostly React based front end ही लिखते हो। लेकिन लोगों को अक्सर ये गलतफहमी हो जाती है कि nextjs का मतलब है react का अल्टरनेटिव या फिर react की जगह अब nextjs use होता है, जबकि ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ये एक फुल स्टैक फ्रेमवर्क है, जब आपको फुल स्टैक एप्लीकेशंस बनानी हो तब ये एक बेस्ट चॉइस है। अगर सिर्फ आपकी एक वन पेज एप्लीकेशन है या फिर वन पेज से मेरा मतलब है सिर्फ आपका एक पोर्टफोलियो है, दो पेज है एप्लीकेशन के अंदर, तो तो आप react भी यूज़ करके उसके साथ नाइंसाफ़ी ही कर रहे हो। कभी इस पर और कभी चर्चा करेंगे। अभी चलते हैं हम nextjs पे। तो nextjs का सिंपल है, आप जैसे यहाँ पे आओगे तो आपको एक छोटी सी यहाँ पे दिखेगा ये N P X create next app latest, थोड़ा सा <laughs> डार्किश कलर में है। यहाँ से आप आके इसको कॉपी कर सकते हो और दैट्स इट, ये आपके क्लिपबोर्ड पे कॉपी हो गया है। अब हम क्या करते हैं, हमें सिर्फ एक एप्लीकेशन बनानी है। तो हम क्या करते हैं, हमारा वी एस कोड लेके आते हैं। पहले एक वी एस कोड दे दीजिए प्लीज़। ये हमारा वी एस कोड, ऑब्वियस सी बात है हमारी चाय थीम के साथ है, बाकी जिनको नहीं पता है वो चाय थीम इंस्टॉल कर लीजिएगा। और हम लेके आते हैं चाय और shadcn. ये मैंने एक फोल्डर बना रखा है चाय और shadcn, completely empty folder है, इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ यहाँ पे। तो ओके, तो ये अपना काम हो गया है। और मैं क्या करता हूँ, इसको न्यू वर्जन अभी नहीं इंस्टॉल करना, बाद में करेंगे। ओके, तो ये हमने एक एम्प्टी फोल्डर ले लिया है। अब हम ओपन कर लेते हैं इसका टर्मिनल। तो ये लीजिए हमारा फुल टर्मिनल ओपन है और इस कमांड को हमने कर दिया पेस्ट। ठीक है, अब इस कमांड को आप यहाँ पे पेस्ट करोगे तो ये आपके फोल्डर के अंदर एक और सब फोल्डर बना देगा और आपको उसका नाम देना पड़ेगा। मैं नहीं चाहता ऐसा हो, तो मैं क्या करूँगा, इसके एंड में एक डॉट प्रेस कर देता हूँ। डॉट से इसका एक छोटा सा सिंटैक्स है जो कि बोलता है कि करंट डायरेक्टरी के अंदर जो भी फोल्डर नेम है उसी फोल्डर नेम को प्रोजेक्ट नेम ले लो और स्टार्ट कर दो। तो यही तो हमें चाहिए क्योंकि नाम हम ऑलरेडी दे चुके हैं कि हमारा चाय और shadcn नाम है इसका। तो एंटर करते हैं। अभी आपसे पूछेगा कुछ क्वेश्चंस। क्वेश्चन से घबराने की जरूरत नहीं है, बस फॉलो करते जाओ मेरे को और सारा काम हो जाएगा। ये बोल रहा है कि नेक्स्ट ऐप 14.0.4 यही आपको इंस्टॉल करना है। हाँ जी, यही लेटेस्ट है, हमने बोला भी है लेटेस्ट, तो यही इंस्टॉल कर लेते हैं। वाई का मतलब है यस, ऑटोमेटिकली एंटर जैसे ही प्रेस करोगे तो जो डिफॉल्ट सिलेक्शन है वो सेलेक्ट हो जाता है। ओके, अब ये बोल रहा है टाइपस्क्रिप्ट यूज़ करोगे क्या? अब बहुत सारे लोग क्या है टाइपस्क्रिप्ट को देख के यहाँ डर जाएंगे, अरे सर टाइपस्क्रिप्ट की तो सीरीज थी नहीं, वहाँ तो प्लेलिस्ट थी नहीं, टाइपस्क्रिप्ट कैसे करेंगे? इतना क्यों घबराते हो चीज़ों से, इतना घबराने की ज़रूरत है क्या? बिल्कुल टाइपस्क्रिप्ट यूज़ करेंगे और आपको ऑन द गो सिखा भी देंगे, इतना भी कुछ खास डिफिकल्ट चीज़ है नहीं टाइपस्क्रिप्ट।
बाय द वे मेरे इंग्लिश चैनल पे एक पूरी टाइपस्क्रिप्ट की सीरीज़ है, फ्री कोड कैंप पे भी मैंने डोनेट करी थी वो सीरीज़, बहुत ही अप्रिसिएशन मिला इंटरनेशनल कम्युनिटी में मुझे, और बहुत ही जल्द आपके लिए भी ले आएंगे अगर डिमांड आई तो, बट अभी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो यस प्रेस करिए बिल्कुल। लिंटिंग यूज़ करनी है क्या? कर लेते हैं लिंटिंग भी यूज़। लिंटिंग होती क्या है? लिंटिंग क्या होती है, आपको कुछ एरर्स तो नहीं बोल सकते, बट आपको सजेस्टिव एरर्स मिल जाते हैं। मतलब आप कुछ अगर बेस्ट प्रैक्टिस फॉलो नहीं कर रहे हो तो वहाँ पे आपको डायरेक्ट ही एक स्क्विगली लाइन दे देगा कि यार ये बेस्ट प्रैक्टिस नहीं है, यहाँ पे आप इसको ठीक कर सको। ये सिर्फ सजेशंस होते हैं, लिंटिंग का अलग configuration होता है। इससे क्या होता है, जब बहुत सारे लोग ग्रुप में काम कर रहे होते हैं, जैसे एक कंपनी के अंदर दस डेवलपर काम कर रहे हैं, तो लिंटिंग अगर नहीं है ना तो कई बार प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे कि मान लीजिए आप तो टैब में फोर स्पेसेस यूज़ करते हैं, कोई और बंदा है वो दो स्पेसेस यूज़ करता है। अब ये अगर गिट पे पुल रिक्वेस्ट भेजेगा तो दिखेगा अरे इतनी सारी फाइल्स चेंज हो गई, तो वहां पे ऐसी प्रॉब्लम्स ना आए, इसलिए लिंटिंग configuration रखी जाती है ताकि एक स्टैंडर्डाइज्ड अप्रोच हो जाए कि देखो सारी टीम ही टैब में दो स्पेसेस यूज़ करेगी, सारी टीम ही सिंगल कोट्स यूज़ करेगी, या सारी टीम ही डबल कोट्स यूज़ करेगी। तो इस तरह के लिंटिंग configuration होती है। ओके, टेलविंड सीएसएस यूज़ करनी है क्या? हाँ जी बिल्कुल कर लेंगे, इसमें क्या दिक्कत है, ऑन द गो इसको भी सीख लेंगे। ठीक है जी। अब आती है बात कि आप सोर्स डायरेक्टरी यूज़ करना चाहते हो। अब देखिए जो nextjs है ना, ये एक्चुअली में एक फ्रेमवर्क है। फ्रेमवर्क से सिंपल सा मतलब होता है, library और फ्रेमवर्क में यही एक मेजर डिफरेंस होता है कि फ्रेमवर्क अपने स्ट्रिक्ट रूल्स लेके आता है। लाइब्रेरीज थोड़ा रूल के मामले में थोड़ा ऐसे ढीले ही <laughs> चलती है, लेकिन जो फ्रेमवर्क है वो रूल्स लेके आता है। वहाँ पे हर चीज़ का एक इंपॉर्टेंस है, फाइल नेम का एक इंपॉर्टेंस है, डायरेक्टरी स्ट्रक्चर्स का इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टरी नेम्स का भी एक अपने आप में एक इंपॉर्टेंस है, और एक हर कोई एक रोल प्ले करता है। अभी जो सोर्स डायरेक्टरी यहाँ पे है ना, इसका मतलब ये कि जितनी भी आपकी कोड फाइल्स है उसको मैं एक सोर्स डायरेक्टरी में रख दूंगा। मुझे ये पर्सनली पसंद है क्योंकि चीज़ें फैली भी नहीं दिखती है, क्योंकि nextjs में ऑलरेडी बहुत configuration फाइल्स आती है। मैं यूजुअली मेरी एप्लीकेशंस में प्रेफर करता हूँ कि सोर्स डायरेक्टरी हो, बट इससे कुछ ऐसा नहीं होगा कि आपकी एप्लीकेशन एकदम ब्रेक हो गई। आप चाहो तो नो भी कर सकते हो, तो आपको डायरेक्टली एक ऐप फोल्डर मिल जाएगा डायरेक्टली रूट में। मुझे लगता है कि थोड़ा सा क्लटरी सा हो जाता है, तो मैं डायरेक्ट, डायरेक्टली ये सोर्स फोल्डर को यूज़ करता हूँ। तो मैं यहाँ पे यस प्रेस कर देता हूँ। अब आप ऐप राउटर यूज़ करना चाहोगे, देखिए आप अगर 2024 में कोई भी सीरीज़ देख रहे हैं तो वहाँ पे ऑलमोस्ट आपको सभी ऐप राउटर ही यूज़ करते जाएंगे। nextjs में क्या है, थोड़े से कुछ ब्रेकिंग चेंजेस आए थे। पहले ये कुछ राउटिंग किसी और तरह से यूज़ करते थे, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था। अभी इन्होंने काफ़ी कुछ उसमें एडवांसमेंट एनहांसमेंट लेके आए हैं। तो आज की डेट में जितने भी लोग हैं वो मॉडर्न ऐप राउटर में है। आज के ट्यूटोरियल या फिर आने वाला फ्यूचर जितना भी है, अभी तक तो फोरसीन फ्यूचर जो भी है वो आपको ऐप राउटर के साथ ही दिखेगा। तो यहाँ पे अगर आप नो करेंगे तो ऑब्वियसली बात है आपके बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी का इशू आएगा और ब्रेकिंग चेंजेस है यहाँ पे। तो इस पॉइंट पे मैं कहूँगा यस ही प्रेस करें जब भी आप एप्लीकेशन बना रहे हैं। सोर्स वाले ऊपर वाले सेगमेंट में आप यस नो कुछ भी वो अपने हिसाब से चलेगा, इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे तो यस करना ही पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है ज़्यादा अपने पास। ठीक है जी, यस करा। आप ये बोल रहा है कि आप ऑप्टिमाइज करना चाहोगे क्या कस्टमाइज डिफ़ॉल्ट इंपोर्ट को।
तो nextjs में क्या है कि हम क्या करते हैं, कई बार आपने देखा होगा जैसे अपने पुरानी एप्लीकेशन कंट्रोलर्स वगैरह अपन ने लिखे थे बैकएंड वगैरह सीरीज़ में, इनकेस आपने फॉलो करी हो तो, तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि कई बार हम जा रहे हैं dot dot slash dot dot slash dot dot slash पीछे जा ही जा रहे हैं और फिर इंपोर्ट कर रहे हैं। तो वो सब ना इंपोर्ट बेहतर बना देता है Next JS automatically at the rate use करके। जैसे ही आप एट द रेट देते हैं मतलब आप रूट से हर चीज़ को लिंक कर रहे हैं। तो रूट के बाद सोर्स में जाना है या एट द रेट के बाद, तो आपको डायरेक्टली वैसा नहीं लिखना पड़ता, आप एट द रेट करके लिखते हो। काफ़ी जगह ये इंपोर्ट आएगा और एक्चुअली में यूजफुल इंपोर्ट है ये। तो इसको हम कस्टमाइज नहीं करना चाहते, हम डिफ़ॉल्ट यूज़ करना चाहते हैं। अब आपको लगता है नहीं मैं एट द रेट की जगह हैश सिंबल यूज़ करूँगा या कुछ और करूँगा, तो ऑब्वियसली बात है आपको उस हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा। uh, मुझे लगता है जो डिफ़ॉल्ट सिंबल है एट द रेट काफ़ी बेहतर है, तो हम कोई इसको चेंज नहीं करना चाहेंगे। तो ध्यान से देखिए, क्वेश्चन पूछ रहा है would you like to customize the default import. नहीं जी, कोई कस्टमाइजेशन नहीं करना है, जैसे आप हो एकदम ठीक है, तो नो यहाँ पे हम प्रेस कर देंगे। बाय द वे आपको जो डिफ़ॉल्ट सिलेक्शन मिल रहा है और मेरे को जो मिल रहा है उसमें डिफरेंस आएगा। आपके हो सकता है यस पे हो, एरो की से आप स्विच कर सकते हैं, मेरे ये डिफ़ॉल्ट नो पे है क्योंकि मैंने ऑलरेडी पहले ही काफ़ी nextjs एप्लीकेशन बना रखी है सिस्टम में, तो उसको वो याद रखता है, तो इसलिए मेरे बाय डिफ़ॉल्ट ये सिलेक्शन है। आपके सिलेक्शन अगर कुछ और हो तो एरो की से उसको चेंज कर लीजिएगा। ओके, नो। अब इसने इंपोर्ट और इंस्टॉल करा तो आप देख रहे होंगे काफ़ी कुछ डेव डिपेंडेंसीज इंस्टॉल हो रही है, काफ़ी कुछ डिपेंडेंसीज इंस्टॉल हो रही है। डेव डिपेंडेंसीज प्रोडक्शन में नहीं जाती है, ये सिर्फ डेवलपमेंट को हेल्प करने के लिए है। और काफ़ी कुछ टाइप्स इंस्टॉल हो रहे हैं। तो जो टाइप स्क्रिप्ट है ना, ज़्यादा कुछ नहीं है, ये आपको सिर्फ टाइप सेफ्टी देता है कि हमें पता होता है डेटा टाइप क्या है। स्ट्रिंग है तो मुझे पता है, नंबर है तो मुझे पता है, कुछ कस्टमाइज मैंने बनाया है तो मुझे पता है, बस इतना ही काम है उसका। अब यहाँ पे कुछ एन पी एम के मेरे को अपग्रेड के इंस्ट्रक्शन मिले हुए हैं, कर लेंगे ये भी इंस्टॉल, <laughs> अभी कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप देख सकते हैं लेफ्ट में हमें काफ़ी कुछ यहाँ पे सिस्टम इंस्टॉल्स और ये सब मिले हैं। कुछ जूम कर सकते हैं क्या इसको हम? हाँ, जूम तो कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे लेफ्ट साइड में काफ़ी configuration फाइल्स मिली है। लास्ट में, अच्छा मेरे सर पे थोड़े से छुप गई है ये टी एस कॉन्फिग, थोड़ा सा मूव कर लें, हाँ जी यहाँ मूव कर लेते हैं। <laughs> ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरी यहाँ पे टी एस कॉन्फिग फाइल्स हैं, टेलविंड कॉन्फिग फाइल्स हैं, पोस्ट सी एस एस, बहुत सारी चीज़ें मिलती है। लेकिन हमने जो यस बोला था ना कि आप सोर्स फोल्डर दे दो, तो सोर्स फोल्डर से थोड़ा सा काम ये आसान हो गया है कि सोर्स के अंदर देखिए एक ऐप फोल्डर मुझे मिल गया है, तो चीज़ें मेरी ऑर्गेनाइज्ड है यहाँ पे। तो यही थोड़ा सा बेसिक एक configuration हमने किया है, और भी कुछ खास इसमें है नहीं। अच्छा, इसको रन कैसे करना है? रन करने के लिए वही पैकेज डॉट जेसन देखना पड़ेगा। अब पैकेज डॉट जेसन के अंदर क्या है, आपके पास डेव स्क्रिप्ट है, बिल्ड स्क्रिप्ट है, स्टार्ट स्क्रिप्ट है और लिंटिंग भी है यहाँ पे। हमें चाहिए अभी के तौर पे सिर्फ और सिर्फ डेव स्क्रिप्ट की डेवलपमेंट की तरह इसको रन कर दीजिए और बस इतना ही काम है। वापस आ जाता हूँ मैं अपनी पोजीशन पे। ओके, तो अब इसको रन कराते हैं। इसको जूम आउट कर लें, बहुत ज़्यादा जूम इन हो गया वरना मुझे दिखना ही बंद हो जाता है फिर। ठीक है, <laughs> ओके। ऑलरेडी स्क्रीन पे इतना सब कुछ बड़ा बड़ा चलता है, काफ़ी टाइपोज पहले ही होती है। तो इसको हम फुल स्क्रीन में कर लेते हैं और इसको अब हम रन करते हैं। रन करने के लिए कैसे रन करना पड़ेगा? सिंपल सी आपके पास रन की स्क्रिप्ट है, N P M run dev, तो आपकी डेव स्क्रिप्ट रन हो जाएगी। ठीक है जी, तो ये भी करके देख लेते हैं। N P M रन डेव। ओके, तो काफ़ी फास्ट हमारी लोकल होस्ट 3000 पे एप्लीकेशन रन हो गई। इसको क्लिक कर लेते हैं और होपफुली हमारी react एप्लीकेशन ही आ गई है। तो देखा, इतना कुछ ज़्यादा भी डिफिकल्ट नहीं था। अब इसमें काम कैसे करना है, हाँ जी, ये थोड़ा सा एक चिंताजनक विषय है। तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा ऐप पेज के अंदर, ऐप फोल्डर के अंदर एक पेज डॉट टी एस एक्स। यहाँ पे क्या है, नेमिंग कन्वेंशन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है। nextjs की पूरी आपको एक वॉक थ्रू गाइड भी देंगे फ्यूचर में बहुत जल्दी। अभी के लिए आप क्या करिए, इस पेज के अंदर आइए और हम क्या करते हैं, इस मेन के अंदर जितने भी डिव्स हैं इन सबको हटाते हैं। तो ये वाला डिव भी हटा देते हैं, मेन हम रखेंगे और इसके अलावा जो भी है ना उसको क्लीन कर देते हैं। तो मेन को रखते हैं और बाकी सारा हम जितना भी है स्क्रॉल करके जाते हैं एकदम एंड पे, काफ़ी एंड, अच्छा काफ़ी कुछ है, और ये सेलेक्ट करके हमने उड़ा दिया सब कुछ। मेन इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पे कुछ सी एस एस की क्लासेस ऑलरेडी है, तो चीज़ें ऑलरेडी सेंटर में रहेगी। वैसे हम और भी चेंजेस यहाँ पे करेंगे अभी, बट यहाँ पे अभी हम क्या करते हैं, सिंपल एक एच वन लेके आते हैं और लिख देते हैं चाय और shadcn, shadcn, ठीक है। सेव करते हैं, जाते हैं और देखिए चाय और shadcn हमारे पास अवेलेबल है। अब एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए कि हमने देखिए ऐप के अंदर कुछ लिखा है यहाँ पे और ऐप के अंदर हमारे पास में चीज़ें ईजिली यहाँ पे है। अब क्या है, आपको और भी राउटिंग इस तरह की लगेगी। एक और कई फोल्डर्स होते हैं एपीआई वगैरह, वो हम बाद में देखेंगे किस तरह से होते हैं। अब हम क्या करते हैं, इस ऐप के अंदर ही हम कुछ एक फोल्डर्स वगैरह बना के देखते हैं और देखते हैं क्या उसका इम्पैक्ट आता है। तो मैं क्या करूँगा, एक नया फोल्डर बनाता हूँ, उस फोल्डर के अंदर लिखता हूँ चाय, और उस चाय के अंदर मैं एक यहाँ पे न्यू फाइल बनाऊँगा जिस फाइल का नाम होगा पेज। हाँ जी, ये थोड़े से कन्वेंशन है nextjs के, ये कंपलसरी है, मेरे पास ऑप्शन नहीं है कि फोल्डर के अंदर मुझे नाम पेज ही देना पड़ेगा। फोल्डर का नाम मैं कुछ भी दे सकता हूँ, लेकिन उसके अंदर मुझे पेज डॉट, आप चाहो तो जे एस एक्स भी दे सकते हो, बट क्योंकि हम टाइपस्क्रिप्ट यूज़ कर रहे हैं तो हम टी एस एक्स दे देते हैं। अब टी एस एक्स देने से हम टाइपस्क्रिप्ट यूज़ करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ खास इंटरेस्टिंग होने नहीं वाला है, वो आपकी बेसिक javascript ही रहने वाली है। तो वही अपना आर एफ सी ई करके react फंक्शनल component देते हैं और इसका नाम हम रख देते हैं, आप जो चाहे इसका नाम दे सकते हैं, मैं इसका नाम दे देता हूँ चाय पेज, ठीक है, चाय पेज दे देते हैं, जो आपका नाम इंटरेस्टिंग आपको लगे वो आप दे दीजिए। react की हमें यहाँ पे कोई खास ज़रूरत होती नहीं है, तो आप इसको हटा सकते हो इंपोर्ट को। अब देखिए सिंपल सा एक फंक्शन डिफाइन करा है और उसको एक्सपोर्ट कर दिया है, नाम दिया है चाय पेज का। अब देखूं कहाँ पे ये कि चाय पेज आया कहाँ पे, स्माइली भी लगाएंगे हम एक, क्यों नहीं लगाए, और वैसी बात है लगाएंगे <laughs> ठीक है। तो ये हमने स्माइल लगाई, ये तो कुछ अच्छा नहीं लगा, कोई नहीं, स्माइली ये वाला लगा लेते हैं, हाँ ये ठीक है। अब बात इंटरेस्टिंग ये है कि ये चाय पेज देखें कहाँ पे, तो चलते हैं यहाँ पे और लोकल होस्ट के बाद जैसे मैंने लिखा स्लैश चाय, तो यहाँ पे देखते हैं कि हमारा चाय पेज आ गया है। तो ये हमने थोड़ा सा एक डिड्यूस कर लिया है इन्वेस्टिगेशन के थ्रू कि ऐप के अंदर जो भी फोल्डर नेम आप बनाओगे तो उस फोल्डर नेम से ही आपका राउटिंग डिफाइन हो जाती है ऑटोमेटिकली, तो हमें कोई राउटर वाउटर इन्वोक करने की जरूरत नहीं है।
तो यही एक बेसिक है छोटा सा, अभी हम इतना ही देखेंगे, इससे ज़्यादा और डेप्थ में नहीं जाएंगे। आने वाले फ्यूचर वीडियोस में हम जाएंगे काफ़ी इन डेप्थ में, बट अभी के लिए ठीक है कि अपना राउटिंग वाला काम हो गया है कि पेजेस इस तरह से बनाने हैं, और भी बहुत बेसिक्स माइनर चीज़ें होती है इसके अंदर, वो हम देखेंगे, ऑब्वियसली बात है, बट अभी के लिए मुझे इतना पता लग गया है। अच्छा, फोल्डर का नाम आप कुछ भी दे सकते हो, लेकिन एक स्पेसिफिक नाम आपको नहीं देना है जिसका नाम है एपीआई, क्योंकि एपीआई के अंदर हम ज़्यादातर अपना, ज़्यादातर क्या हमेशा ही अपना बैकएंड लिखते हैं पूरा का पूरा। तो जितने भी आपके बैकएंड के राउट्स होंगे, कंट्रोलर्स होंगे, वो सब एपीआई फोल्डर के अंदर लिखे होते हैं। फोल्डर का नाम बहुत ज़रूरी है <laughs> nextjs के अंदर। तो इतना काम तो हमें आ गया कि ठीक है जी, अब अपना काम तो चल देता है इससे। अब आप आओ मुद्दे पे, क्योंकि nextjs का ट्यूटोरियल थोड़ी ना है, nextjs तो यूज़ कर रहे हैं जस्ट फॉर फन, ट्यूटोरियल तो है shadcn का। तो shadcn कैसे यूज़ कर सकते हैं? अब देखिए, मुझे पता है कि यहाँ पे एक्चुअली मैं ना अपना काम क्या हो रहा है कि यहाँ पे चाय, चाय पेज है हमारे पास में, ठीक है जी, चाय पेज है, बट क्या यहाँ पे टेलविंड भी वर्क कर रहा है? हाँ जी, टेलविंड भी वर्क कर रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, एक छोटा सा यहाँ पे, अ, मेन बना लेता हूँ, आप चाहे तो डिव बना लीजिए, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इस मेन के अंदर मैं थोड़ी सी कुछ क्लासेस ऐड कर लेता हूँ। तो एक क्लास नेम, अब जो टेलविंड की बेसिक क्लासेस हैं, अगर आपको बेसिक सीएसएस आता है तो इस तरह के आप यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मैं यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पे कि हाइट जो है वो हमारे पास में फुल होनी चाहिए, अ, तो सजेशन हाइट फुल, जैसे आप हाइट फुल लिखते हैं तो आपको ये सजेशन दे देता है कि हाइट मैं हंड्रेड परसेंट रखने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद हम दो प्रॉपर्टीज़ यूज़ करेंगे फेमस वाली अपनी, अ, फ्लेक्स बॉक्स यूज़ कर लेते हैं, और उसके अलावा जस्टिफाई सेंटर कर देते हैं। ये जैसे ही आप करोगे तो ऑब्वियसली बात है वो सेंटर में आ गया है। उसके बाद आप, अ, अलाइन सेंटर भी यूज़ कर सकते हो, align center, item center I think, हाँ जी, आइटम सेंटर यूज़ कर सकते हो। तो ये टेक्निकली तो पेज के सेंटर में आ जाना चाहिए था, बट नहीं आया क्योंकि अभी इस पूरे मेन की ना हाइट वहाँ पे नहीं है। तो हम ये ग्लोबल में डिफाइन कर सकते हैं कि यार इतना ही कंज्यूम मत करो, थोड़ा सा और कंज्यूम करो। बाय द वे आपको नहीं समझ में आ रहा है ये सब तो आप कभी भी क्या कर सकते हो, बॉर्डर दे सकते हो। बॉर्डर टू दे के आपको पता लग जाएगा कि अच्छा पेज का हाइट ही इतना सा है अभी, तो इसलिए ये काम हो रहा है। तो ईजी फिक्स क्या है, लेआउट, ग्लोबल सीएसएस के अंदर जाओ और ग्लोबल सीएसएस में क्या करो, थोड़ी सी हाइट दे दो यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं, HTML और बॉडी और अपने रूट की हाइट दे देते हैं कुछ। ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, हम यहाँ पे सिर्फ एक हाइट यूज़ करते हैं और बोल देते हैं उसको हंड्रेड परसेंट व्यू पोर्ट हाइट दे दो। ये जैसे ही देंगे हम तो ऑब्वियसली बात है पूरा पेज कवर हो रहा है, तो चाहे और पेज हमारा सेंटर में आ जाता है। तो इतना भी कुछ डिफिकल्ट नहीं है चीज़ें। तो अभी हम यहाँ पे इसको बॉर्डर को हटा देते हैं क्योंकि अब हमें पता है चीज़ें सेंटर में आ गई हैं। अब देखिए, क्योंकि यहाँ पे ये सारी क्लासेस वगैरह इस तरह से यूज़ हो सकती है, तो इसलिए आप यूज़ तो कर सकते हो। आपको बटन डिज़ाइन करना है, आप बटन डिज़ाइन कर सकते हो। एक बटन डिज़ाइन करके देखें, चलिए कर लेते हैं, आपने बोला तो। तो ये लीजिए, बटन डिज़ाइन करा और इसको बोल दिया टेस्ट बटन। अभी बटन कैसा दिख रहा है? आ, कुछ खास नहीं दिख रहा है। हम थोड़ी सी इसकी डायरेक्शन चेंज कर दें तो इसको बोल देते हैं फ्लेक्स डैश कॉल। तो ठीक है, एक्चुअली में हमें फ्लेक्स कॉलम और इन दोनों को रैप करना पड़ेगा एक डिव के अंदर। अभी नहीं करते हैं, कभी और देखेंगे इससे। तो अभी के लिए इसको हम हटाई देते हैं। एक्चुअली मैं डिव को बाहर क्यों, इसको अंदर रख लेते हैं। ये लीजिए चाय पेज और इसके अंदर ये बटन, और अब हम कर सकते हैं एक्चुअली में फ्लेक्स को कॉलम, ताकि फ्लेक्स डैश कॉलम, हाँ जी, अभी दोनों ऊपर नीचे हो गए जैसा मुझे चाहिए था। अब इस बटन को मुझे एज ए बटन बनाना है, तो कितना काम लगेगा देखते हैं। बटन के लिए सबसे पहले पैडिंग कर देते हैं। एक्स एक्सिस पे थोड़ी सी ज़्यादा रहती है, सपोज करिए फोर दे देते हैं, और पैडिंग वाई एक्सिस पे टू दे देते हैं। इसको थोड़ा सा ज़्यादा कर लें, सिक्स कर लें, ठीक है, लेकिन दिखेगा तो है ही नहीं आपको, क्योंकि हाँ बैकग्राउंड कलर भी तो चाहिए। तो बैकग्राउंड कलर जो टेलविंड में देते हैं, जो देते हैं बी जी डैश, सपोज करिए ब्लू यूज़ कर लेते हैं, और ब्लू का वेरिएंट यूज़ कर लेते हैं फाइव हंड्रेड। तो ये लीजिए आपका बटन आ गया। थोड़ा राउंडेड नहीं दिख रहा है तो राउंडेड कर देते हैं इसको, ठीक है। मार्जिन ले लेते हैं वाई एक्सिस पे थ्री का, ताकि थोड़ी सी स्पेसिंग आ जाए ऊपर से। तो ठीक है, इतना भी डिफिकल्ट था नहीं। आप देख रहे हैं कि फटाफट ऑन द गो मैं टेलविंड को यूज़ करके अपने बटन्स वगैरह बना सकता हूँ। लेकिन देखिए बटन को होवर कर रहा हूँ तो इफेक्ट आ ही नहीं रहा है। तो होवर पे मुझे और कलर्स वगैरह देने पड़ेंगे, दे सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, आपके पास होवर नाम की यूटिलिटी है। और यहाँ पे मैं चाहूँ तो बी जी डैश ब्लू का डिफरेंट वेरिएंट यूज़ कर सकता हूँ कि ये लीजिए थ्री हंड्रेड। तो अब मैं उस पर होवर करूँगा, थोड़ा सा डार्क यूज़ करते हैं, मज़ा नहीं आया इसमें मुझे, <laughs> सेवन हंड्रेड यूज़ करते हैं। ओके, तो अभी मैं होवर कर रहा हूँ तो मुझे होवर इफेक्ट भी मिल गया है, ठीक है। टेलविंड पे हम कभी और चर्चा करेंगे, बट मुद्दे की बात यह है कि मैं इस तरह से बटन्स और ये सब डिज़ाइन तो कर सकता हूँ, बट कोई हैक है क्या? हैक से मेरा मतलब है कोई ईजी यूटिलिटी बताओ ना कि ये बटन वटन इतना कुछ काम नहीं करना पड़े, अपना शॉर्ट में काम हो जाए। और बहुत सारे कंपोनेंट्स है, कार्ड वार्ड ये सब बनाते फिरेंगे तो कब तक कैसे काम चलेगा। तो इसी के लिए एक्चुअली मैं हम जो पढ़ने वाले हैं ये सब उसका पूरा सेटअप था। तो आप देख सकते हैं कि आपके पास एक shadcn करके library है, आप गूगल पे सर्च करेंगे, वैसे मैं ही करके दिखा देता हूँ वरना आप कहेंगे सर यहाँ पे कैसे पहुँचे आप। <laughs> तो हम करते हैं shadcn, ये आपकी फर्स्ट ही आपका यूआरएल है, यहाँ पे आप पहुँच जाइए। तो आपको देख सकते हैं इतने सारे आपको कंपोनेंट्स मिल जाते हैं। तो मेल, डैशबोर्ड, कार्ड्स, टास्क, ये सब shadcn में बना हुआ है बाय द वे. और आप इनका पूरा Code भी ले सकते हो। तो फॉर्म्स चाहिए आपको इस तरह के, म्यूजिक चाहिए, ऑथेंटिकेशन चाहिए, तो ये सब shadcn से बना हुआ होता है, डायरेक्टली आप इसको ले सकते हो काम में। अब इसको काम में लेना कैसे है? सबसे पहली बात तो shadcn ना थोड़ा सा डिफरेंट है। आप इसके डॉक्स में पढ़ेंगे तो ये बोल रहा है this is not a component library, it is a collection of reusable component that you can copy and paste into your apps. तो बाकी लाइब्रेरीज क्या करती है एक्चुअली में आपको कंपोनेंट्स देती है और उन कंपोनेंट्स को आप ज़्यादा छेड़ नहीं सकते हो, आपको उनका Code यूजुअली नोड मॉड्यूल्स में ही मिलता है, तो वो वहाँ पे जाके छेड़ना बहुत ही डिफिकल्ट काम है। यहाँ पे shadcn एक अलग अप्रोच लेती है जहाँ से आप एक एक कंपोनेंट या जितने कंपोनेंट के आपके रिक्वायरमेंट है उन्हीं कंपोनेंट्स को आप लेके आते हो। फ़ायदा क्या? फ़ायदा ये कि आपकी एप्लीकेशन ब्लोटेड नहीं होती है। हज़ार कंपोनेंट्स की ज़रूरत ही नहीं थी तो मेरी एप्लीकेशन में हज़ार कंपोनेंट इंस्टॉल हो ही क्यों, जितना चाहिए उतना ले आओ हमारे पास में। तो अब इसको पढ़ते कैसे हैं? देखिए, सबसे पहले तो इंस्टॉलेशन सीखना पड़ेगा। nextjs ही हम यूज़ कर रहे हैं, आप वीट में भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप मेरी react की सीरीज फॉलो कर रहे हो तो react के भी इंस्ट्रक्शन फॉलो कर सकते हो या और भी कर सकते हो। react कोर आपको देखना है तो मैनुअल भी कर सकते हो। हम क्योंकि nextjs के साथ एंजॉय कर रहे हैं तो nextjs पे क्लिक कर देते हैं। ये कमांड ऑलरेडी हमने चला ली है, nextjs और टेलविंड वगैरह सब अपना कॉन्फ़िगर्ड है, टेलविंड कॉन्फ़िगर होना ज़रूरी है। नेक्स्ट है, सबसे पहले आपको shadcn को एक बार इनिशियलाइज करना पड़ता है। अब उससे होता क्या है, जब आप पहली बार इनिशियलाइज करते हो तो ये कुछ configuration फाइल्स आपकी nextjs प्रोजेक्ट में ऐड करती है। जैसे कि इसको कॉपी करते हैं npm से, आप चाहो तो बन यार्न जो भी आप यूज़ कर रहे हो, हम npm use करने वाले हैं। ओके, अब आप अभी देख रहे हो कि लेफ्ट साइड में हमारे पास काफ़ी फाइल्स फोल्डर्स हैं हमारे पास में। आ, जैसे कि हमारे पास में एक है ये टेलविंड कॉन्फ़िग, सोर्स ओपन करते हैं तो तो हमारे पास में ग्लोबल सी एस है। तो ग्लोबल सी एस एस में आप देखोगे इतना कुछ खास है नहीं, छोटी मोटी चीज़ें ही हैं। एक बॉडी है और कुछ मीडिया क्वेरीज है, ये तो हमने ही लिखा है, और यूटिलिटीज़ है टेलविंड की, तो इतना कुछ खास है नहीं, छोटी सी फाइल है। ये फाइल अभी चेंज होने वाली है, इनको भी सबको क्लोज कर देते हैं। इसके अलावा आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा खास configuration है नहीं, थोड़ी सी फाइल्स है, मानता हूँ इनके बारे में हमने ज़्यादा चर्चा नहीं करी, बट थोड़ा थोड़ा है। अब जैसे ही हम हमारी फर्स्ट कमांड चलाते हैं जो हम लेके आए हैं यहाँ पे, इसको पहले तो स्टॉप कर देते हैं और इसको ओपन करते हैं। ये लीजिए, ये फर्स्ट हमारी कमांड है npx shadcn ui। अच्छा, इसको जब इनिशियलाइज करते हो ना, ये भी आपके साथ कौन बनेगा करोड़पति खेलेगा, ये भी आपके साथ क्वेश्चंस पूछेगा। क्वेश्चन से घबराना नहीं है, लेकिन आंख बंद करके भी यस यस नहीं कर देना है। देखो, सोचो और फिर जवाब दो, ठीक है। तो ये हमने एंटर किया फर्स्ट, तो इसने बोला कि ठीक है इंस्टॉल करना चाहता हूँ एक shadcn का पैकेज, थोड़ी सी यूटिलिटीज़ मैं भी इंस्टॉल करूँगा। हमने कहा ठीक है जी, कर दीजिए। उसके बाद इंस्टॉलेशन के बाद अब आपसे पूछा जाएगा कुछ सवाल। चलिए जी शुरू करिए हमारा फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट। ओके, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, कोई बात नहीं, इंतजार करो, चाय वाय पियो उतने, ठीक है। Would you like to use TypeScript? अब क्योंकि हम nextjs में भी टाइपस्क्रिप्ट यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे यस कह दीजिए। आप चाहे तो नो करके javascript से भी कर सकते हो, कुछ ऐसा ब्रेक नहीं होने वाला है, ठीक है जी। उसके बाद कौन सी स्टाइल यूज़ करना चाहते हो, इसमें ना आपको ज़्यादा नहीं, एक दो ही स्टाइल्स मिलती है। आपको ज़्यादातर आप डिफ़ॉल्ट भी जा सकते हो, लेकिन ज़्यादातर आप लोगों को देखोगे न्यूयॉर्क स्टाइल में, क्योंकि इसमें थोड़ा सा राउंडेड बटन्स और थोड़ा सा वाइट और ब्लैक का कॉन्ट्रास्ट थीम यूज़ होता है, तो काफ़ी पसंद आता है। तो न्यूयॉर्क थीम हम यूज़ करना चाहते हैं।
उसके बाद ना काफ़ी इसमें कलर वेरिएंट्स है, तो बाय डिफ़ॉल्ट आपके बटन्स किस कलर के होंगे, कैसे होंगे। आ, मुझे स्लेट पसंद आता है क्योंकि वही ब्लैक एंड वाइट थीम वाला अपना काम हो जाता है, तो उसी तरह से अपने का यूज़ होता है। बट आप ट्राई करिएगा, ग्रे भी ट्राई करिएगा, जिंक भी ट्राई करिएगा, न्यूट्रल भी ट्राई करिएगा, अलग अलग लुक्स आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाएंगे। यहाँ पे ही आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका बेस कलर कौन सा है। चेंज आप तब भी कर सकते हो, बट फिर काफ़ी जगह जाके configuration में चेंज लगता है, तो बेटर है यहीं पे सेलेक्ट कर लो और डिसाइड कर लो कि एप्लीकेशन पूरा इसी थीम पे दिखेगी। हम स्लेट पे जाएंगे। अब ये पूछ रहा है आपकी ग्लोबल सीएसएस कहाँ है। अब यहाँ पे ना प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि आप देखोगे सोर्स के अंदर हमारी ऐप के अंदर ये रही अपनी ग्लोबल सीएसएस और ये बोल रहा है ऐप के अंदर डायरेक्टली। अब हो सकता है कई लोगों ने सोर्स फोल्डर यूज़ ही नहीं करा हो। याद है ना क्वेश्चन पूछा था कि सोर्स फोल्डर यूज़ करना चाहोगे, मैंने कहा हाँ मैं तो यूज़ करूँगा क्योंकि अपनी एप्लीकेशन थोड़ी अच्छे से हो जाती है वहाँ पे। अब अगर इसको ग्लोबल सीएसएस फाइल नहीं मिलेगी ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी। क्या हमारी फाइल डायरेक्टली ऐप के अंदर ग्लोबल सीएसएस है? नहीं नहीं, हमारे तो सोर्स के अंदर ऐप के अंदर है। तो एक्चुअली में आप क्या कर सकते हो, पहले एक टैब प्रेस कर दो, एक्चुअली मैं यहाँ पे आओ और टैब प्रेस कर दो, तो ये फाइल आपका जो भी सजेशन उसने दिया था वो हार्ड कोड हो जाता है यहाँ पे। अब मेरी जो एप्लीकेशन है वो है सोर्स के अंदर, फिर है मेरे पास ऐप और उसके अंदर है हमारी ग्लोबल सीएसएस, क्योंकि इसको कुछ फाइल्स के अंदर ना राइटिंग करनी है, एक्चुअली मैं कुछ अपनी configuration ऐड करनी है, तो ध्यान से यहाँ पे जहाँ भी आपकी ग्लोबल सीएसएस है वो पाथ दे दो। इसलिए तो मैं कहता हूँ सोच समझ के पढ़ के ही आंसर करना चाहिए, वरना फिर कहोगे कि हमारा तो एप्लीकेशन चला ही नहीं, हितेश सर ने बताया ही नहीं, मैंने तो बताया था, आपने नहीं सुना था। ठीक है, नेक्स्ट है सीएसएस के वेरिएबल्स यूज़ करना चाहोगे क्या कलर में? बिल्कुल कर लेंगे जी, इसमें क्या दिक्कत है। आ, उसके बाद कस्टम टेलविंड प्रीफिक्स यूज़ करना चाहोगे क्या? नहीं नहीं, हमें कोई ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप एक यूटिलिटी इंस्टॉल कर देगा, सारा काम अपना हो जाएगा, वो भी बताएंगे आपको, बट अपना काम इससे हो जाएगा। इसको एज इट इज़ ऑप्शन को डिफॉल्ट सेलेक्ट कर लीजिए, हम कुछ नहीं यूज़ करना चाहते कोई प्रीफिक्स। उसके बाद आपकी टेलविंड कॉन्फिग का है। अब देखिए वापस से अपनी प्रॉब्लम आती है, इसने बोला कि tailwind dot config dot J S, ठीक है, ऐसी कोई फाइल है क्या हमारे पास में? आ, हाँ हमारे पास है, ये रही, लेकिन फाइल का नाम क्या है? हाँ जी, थोड़ा सा मैं पीछे हो जाऊँ, अब देख रही है, ठीक है, तो टेलविंड कॉन्फिग डॉट टी एस है, जे एस तो है ही नहीं क्योंकि javascript थोड़ा ना यूज़ कर रहे हैं हम। तो क्या करना पड़ेगा? हाँ जी, बस चेंज कर दीजिए, फाइल्स का पाथ करेक्ट बताइएगा, वही टैब प्रेस कर दो तो फाइल आपकी हार्ड कोडेड हो गई। अब जे एस की जगह इसको बोल दो टी एस, बस इतना ही। तो प्रॉपर फाइल का नाम है तो देना है, तो जहां भी आपकी फाइल हो नाम दे दो। इसने कहा रूट के अंदर ही टेलविंड कॉन्फिग डॉट टी एस, ठीक है, ये हमारी फाइल है, एंटर कर दो। अब उसके बाद कॉन्फ़िगर करना है कि इंपोर्ट एलियस वगैरह को? नहीं नहीं, हम nextjs में भी एट द रेट ही यूज़ कर रहे थे, तो यहाँ पे भी वही यूज़ कर लेंगे, तो at the rate components use करना है, प्लीज़ यही वाला आप भी यूज़ कर लो बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अब उसके बाद configure the import alias for utilities, नहीं नहीं, हम वही सेम क्वेश्चन है, लेकिन ये दो चीज़ें इंस्टॉल करता है आपके कंपोनेंट्स और यूटिलिटीज़। हम दोनों के अंदर ही इंपोर्ट स्टेटमेंट सेम यूज़ कर रहे हैं, वही अपना एट द रेट वाला जो nextjs में डिफॉल्ट दिया था, तो हमने वही एंटर किया। और react के सर्वर कंपोनेंट्स यूज़ करोगे क्या? कर लेंगे जी बाद में, अभी मना क्यों करें, हो सकता है यूज़ कर लें, तो यस ही कर देते हैं इसको।
Write configuration to components dot JSON, हाँ जी ये फाइल ये खुद बनाएगा, ये आपको नहीं देनी है। बाय डिफॉल्ट आप जो सेलेक्ट करोगे या एंटर करोगे तो उसका मतलब यस ही है, तो यस। अब इसने देखिए सारी चीज़ें इंस्टॉल करी, देखिए दो नए फोल्डर आते हुए आपको देखे, एक कंपोनेंट और एक लिब, इसी दोनों के लिए यहाँ पे पूछा गया था, ये इंपोर्ट एलियस के लिए ये दोनों चीज़ें। और इसके बाद इसने पूछा component डॉट जेसन आपको चाहिए यहाँ पे, तो ये वाली फाइल ये रही component डॉट जेसन। अभी हम देखेंगे पूरे इसके अंदर क्या क्या किया। तो component डॉट जेसन के अंदर तो आपकी कुछ बेस स्टाइल्स जो आपने आंसर किए थे कि सी एस एस के वेरिएबल यूज़ करने हैं क्या, बेस कलर कौन सा यूज़ करना है, सी एस एस आपकी कहाँ रखी है, टेलविंड फाइल कहाँ रखी है, तो ये सब इसने यहाँ पे करा। चेंज भी कर सकते हो उसको जाके बाद में भी, अगर मन करे तो, मेरा मन तो नहीं है। ओके, उसके बाद इसने इंस्टॉल करा आपके पास एक library. library के अंदर एक यूटिलिटी इंस्टॉल करते हैं ताकि ये सारी की सारी टेलविंड की क्लासेस आपने भी कुछ दी है, कुछ ये भी करेंगे तो उन सबको मर्ज कर पाए। तो बेसिक सा एक मेथड यूज़ करते हैं टेलविंड मर्ज, वो यहाँ पे रहेगा, आपको कभी इसको छेड़ना नहीं पड़ेगा। 98% टू 97% केसेस में नहीं छेड़ना पड़ेगा, कुछ एडवांस लोग हैं वो करेंगे। ओके, नेक्स्ट आते हैं कंपोनेंट्स। कंपोनेंट्स एकदम खाली है। हाँ जी, कंपोनेंट्स खाली है तो फिर आया क्या हमारे पास में, इतना सब जवाब क्वेश्चन कर लिए और कुछ आया भी नहीं। यही इसकी खास बात है कि एक्चुअली में ये सिर्फ configuration इंस्टॉल किया है, आपके पास कोई बल्क लोडिंग नहीं हुई है, कुछ भी अब बल्कि नहीं बनाया गया। अब चलते हैं हमारे ब्राउज़र पे वापस। ठीक है जी, ये क्वेश्चन हमने आंसर कर दिए, फॉन्ट्स वगैरह अभी ज़रूरत नहीं है, कभी और खेलेंगे फॉन्ट्स के साथ में, अभी नहीं। अब ऐप स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से रहने वाला है, वो मैं आपको डायरेक्ट ही बता दूंगा, इसमें देखने की आपको ज़रूरत है नहीं। अब आपको चाहिए बटन, तो यहाँ पे देखिए इसने बोला N P X shadcn U I latest add button. तो ये तो हमारी यूटिलिटी है जो इंस्टॉल हो चुकी है, एन पी एक्स वही अपना नोड पैकेज एग्जीक्यूटर, और वो ऐड करेगा एक बटन। तो ठीक है जी, बटन देखते हैं ऐड करके कि बटन से क्या होता है। एन पी एम वाला कॉपी करते हैं। ओके, तो ये आ गया हमारे पास में, पेस्ट किया, ऊपर कर लें इसको। ठीक है जी, ये हमने ऐड किया और एंटर किया। लाइट्स फ्लिकर हो रही है, I think power cut है। ओके, तो अब बटन ऐड हो गया। अब देखिए हुआ क्या इस बटन ऐड होने से कि हमारे पास कंपोनेंट के अंदर एक नया फोल्डर बन गया है यूआई, और आपकी जितनी भी shadcn से चीज़ें आएगी वो यूआई के अंदर ही जाएगी, और आपको एक button dot T S X file मिल गई है। ठीक है जी, अब इस बटन के अंदर देखिए आपके पास कुछ वेरिएंट्स मिले हैं। ये रहा आपका डिफ़ॉल्ट बटन, डिस्ट्रक्टिव बटन्स, कुछ साइजेस भी आपको मिले हैं। ठीक है, अभी के लिए मैं खुश हूँ, इस पर वापस आऊँगा मैं एक मिनट के अंदर ही, लेकिन अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अब ठीक है, अब इस बटन को मुझे लेके आना है, क्योंकि देखिए ये जो बटन है ऑब्वियसली बात है एक्सपोर्ट भी हो रहा है, ये कॉन्स्ट बटन वेरिएंट्स वगैरह सब है, लेकिन अब मैं इसको इंपोर्ट भी कर सकता हूँ क्योंकि बटन ही तो है। अब इसको इंपोर्ट कैसे किया जाए वो देखते हैं। अब हम चलते हैं हमारे ऐप के अंदर, वही अपने पेज डॉट टी एस एक्स के अंदर, या फिर चाय के अंदर चलते हैं, चाय के अंदर चलते हैं। ठीक है, ये बटन तो पहला था हमारे पास में, अब एक बटन हम लेके आते हैं। तो ये लीजिए, हम लेके आए बटन और ये हमने किया एंटर, और इस बटन को लिखा हमने shadcn button. अब अभी आपको एरर दे रहा है क्योंकि इसको नहीं पता ये बटन लाना कहाँ से, तो आप यहाँ पे ना कंट्रोल स्पेस प्रेस कर सकते हो और देखिए आपको सजेशन में मिल रहा है at the rate components U I button, यहीं से तो बटन लेके आना है। इसको जैसे आप एंटर करोगे तो आपके पास एक ऑटो इंपोर्ट हो गया है बटन आपके यूआई बटन से। ये वही shadcn वाला बटन है। इसको सेव करा, चलते हैं। हमारी फाइल चल रही है क्या अभी भी? शायद हमने स्टॉप कर दी थी, तो नॉट नाउ, अरे नहीं करना कुछ भी। <laughs> ओके, तो अब इसको रन करते हैं, N P M run dev, और चलते हैं इसके पास में। ओके, चाय और shadcn, हमें जाना है स्लैश चाय पे, और ये लीजिए, तो देखिए shadcn का बटन आ गया है। अब मैंने इसको जानबूझ के लिए थोड़ा सा वाइट रख रखा है, मुझे पता है थोड़ी सी आंखों को प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन वाइट इसलिए रख रखा है ताकि मैं आपको कॉन्ट्रास्ट बता सकूं। अगर मैं इसका सीधा ही डार्क मोड कर दूंगा तो आपको बटन का पता नहीं लगेगा कि एक्चुअली में बटन कैसा है। बट हम चेंज कर सकते हैं क्या? हम्म, थोड़ा तो चेंज कर ही सकते हैं हम। आ, हम क्या करते हैं, सीधा लेआउट के अंदर चलते हैं और लेआउट के अंदर जहां हमारा HTML है ना, इस पूरे HTML के अंदर ही हम क्लास ऐड करके थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं। तो B G dash grey five hundred add कर देते हैं। बट हमें एक्चुअली में फिर कंपोनेंट्स हमारे माउंट होंगे। हम क्या करते हैं, थोड़ा सा डार्क मोड पे ही चल लेते हैं। ठीक है जी, ओके। आई थिंक ऑटोमेटिकली आप देख रहे होंगे कि shadcn का जो डिफ़ॉल्ट बटन आया अब चेंज हो गया है। तो हाँ, ये भी एक फ़ायदा है shadcn का कि ऑटोमेटिकली आपके डार्क मोड, लाइट मोड आपको ज़्यादा खेलने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमने लिखा डार्क तो यहाँ डार्क मोड आ गया, जैसे हमने लिखा लाइट तो ऑटोमेटिकली इसने डिटेक्ट करके आपके बटन का डिफ़ॉल्ट चेंज कर दिया है। ठीक है, अभी भी इस पर और चर्चा करते हैं। डार्क मोड में चर्चा करें थोड़ी सी। हाँ जी, डार्क मोड में ही कर लेते हैं। ओके, समझ में तो आ ही रहा है, ठीक है, क्यों आंखों को ख़राब करें, डार्क मोड में ही चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, तो अब हम चलते हैं हमारे चाय पेज के अंदर। तो आपने देखा कि बटन हमारे पास में आ गया और बटन बाय डिफ़ॉल्ट कुछ बिहेवियर हमें दे रहा है। हमें ब्लू जितना तो नहीं मिल रहा है, लेकिन कुछ डिफ़ॉल्ट बिहेवियर तो मिल रहा है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे सजेशन ले सकता हूँ। जैसे देखिए वेरिएंट है हमारे पास में, तो वेरिएंट के अंदर आप जैसे ही सजेशन देखेंगे तो हमें पता लग रहा है कि डिफ़ॉल्ट है, डिस्ट्रक्टिव है, घोस्ट है, आउटलाइन है। तो इस तरह के बटन्स हमें मिल गए। अब देखना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट हाँ आपको बटन मिला है जहाँ पे आउटलाइन है यहाँ पे। तो इसी तरह से हमारे वेरिएंट्स मिल जाते हैं। अब इंटरेस्टिंगली क्या है कि मैं जाता हूँ वापस से अपने यूआई बटन के पास और बोलता हूँ कि क्या-क्या मिला है। तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट जो shadcn ने इंस्टॉल करा ये हमारा डिफ़ॉल्ट बटन था जहाँ पे हमारे बैकग्राउंड्स और जो डार्क मोड ऑलरेडी कवर्ड है। डिस्ट्रक्टिव भी यूज़ कर सकता हूँ, तो एक वेरिएंट मेरे पास डिस्ट्रक्टिव है। जैसे ही मैं जाके यहाँ पे बोलता हूँ कि मुझे वेरिएंट दे दो डिस्ट्रक्टिव, सजेशन भी मिलेंगे क्योंकि टाइपस्क्रिप्ट में है, तो डिस्ट्रक्टिव और ऑटोमेटिकली आपको रेडिश टोन का बटन मिल गया है।
तो देखा ये कितना आसान है कि डिस्ट्रक्टिव भी है, आउटलाइन भी है, सेकेंडरी भी है, घोस्ट भी है, लिंक भी है। तो मुझे बटन के बारे में ज़्यादा सोचना नहीं है। साइजेस भी मिल गए मुझे, डिफ़ॉल्ट भी है, स्मॉलर, लार्ज। तो मैं चाहूँ तो यहाँ पे सीधा जाके बोल सकता हूँ कि मुझे वेरिएंट तो मिल गया है, अब मुझे साइज़ का भी सजेशन दे दो, तो साइज़ का मुझे सजेशन यहाँ मिल जाएगा और स्मॉलर दे दो बटन, तो ये आपका स्मॉल बटन हो गया है। अब आप चाहते हो कि इस ब्लू वेरिएंट का भी आपके पास इस टाइप का एक बटन भी हो, तो आप क्या कर सकते हो, ये हमने यहाँ पे लिखा था पूरा टेलविंड, इसको करिए कॉपी और आप अपने बटन को मॉडिफाई कर सकते हो। हाँ जी, ये सबसे पावरफुल है। इसको मैं लिखता हूँ कि सपोज करिए एक चाय थीम का हम बटन बनाएंगे और ये लीजिए, और ये हमने डबल कोट्स में हमने पूरी सी एस एस लिख दी, लेकिन क्योंकि चाय थीम है तो ब्लू की जगह हम यहाँ पे आ, कुछ और यूज़ करते हैं, ऑरेंज टाइप का यूज़ करते हैं। तो सजेशन मुझे यहाँ ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, तो मैं क्या करता हूँ, इसको कुछ ऑरेंज वेरिएंट का यूज़ करता हूँ। ऑरेंज में थोड़ा सा ये 300 चलेगा, ठीक है, ऑरेंज 300, और होवर के बाद भी ऑरेंज, ठीक है, ऑरेंज 700। तो ये हमारे पास चाय थीम का एक बटन आ गया है। कॉपी करते हैं इसको और चलते हैं यहाँ पे और इसको पेस्ट कर देते हैं। ये लीजिए, पेस्ट हो गया। अब आपके पास एक और नया वेरिएंट का बटन आ गया, क्योंकि बटन में आपने ऐड कर दिया एक और नया वेरिएंट चाय, तो अब आप चाय टाइप का भी बटन यूज़ कर सकते हो। तो ये लीजिए, वेरिएंट हमारे पास आ गया चाय। बैक गए, ये लीजिए आपके चाय वेरिएंट आ गए। अब इस बटन को आप हटा सकते हो जो हमने ये जो सी एस एस में लिखा था टेलविंड में। अब मैं सीधा ही यहाँ पे shadcn यूज़ कर रहा हूँ और ये रहा हमारा चाय थीम का बटन। ठीक है, थोड़ी हल्की चाय है बट चलेगा चलेगा, इतना तो चलता है। तो यही है मेन एक्चुअली में पावर shadcn की, कि आपको बटन मिल गया और आपके पास पूरे वेरिएंट आ गए। अब सिर्फ बटन से ना आपको इसकी पावर का एक्चुअली में एहसास कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अभी आप सिर्फ इस बटन को देख रहे हो। अब मैं आपको इसकी पावर का एहसास करवाता हूँ। हम चलते हैं यहाँ पे कंपोनेंट्स पे। अब सपोज करिए आपको अकॉर्डियन चाहिए, ये लीजिए हमारे पास अकॉर्डियन, तो आपको इस तरह का एक अकॉर्डियन मिल जाएगा जहाँ पे आप एफ ए क्यूज़ वगैरह कुछ इस तरह का आपको डिज़ाइन करना है तो आप यहाँ कर सकते हो। Code इन्होंने दे रखा है बट आपको इस तरह से Code नहीं लेना है, आपको जाना है यहाँ पे और आपको ये कमांड सबसे पहले यूज़ करनी है कि मुझे shadcn का अकॉर्डियन यूज़ करना है। ठीक है, कॉपी करते हैं इसको एन पी एम पे, चलते हैं हमारी Code फाइल में और मैं आता हूँ यहाँ पे और एक और टर्मिनल यूज़ कर लेते हैं। ओके, तो ये हमारा shadcn। ओके, अब जैसे ही मैंने देखा तो ui के अंदर मेरे पास अकॉर्डियन भी आ गया है। अब आपको ये सेम अकॉर्डियन यूज़ करना है एक नए पेज पे। तो चाय का पेज हमने बना दिया था, एक और नया पेज बना लेते हैं ऐप के अंदर, इसका नाम ही अकॉर्डियन दे देते हैं हम। तो ये लीजिए, फाइल नहीं है एक्चुअली में, मुझे एक फोल्डर बनाना था, तो ऐप के अंदर एक नया फोल्डर अकॉर्ड नाम दे देते हैं हम उसका। ये तो आपको पता ही है, अकॉर्ड के अंदर आपको एक नई फाइल बनानी है तो उसका नाम आपको पेज ही देना है, क्योंकि राउटिंग जो है वो फोल्डर से आती है, पेज से नहीं आती। वही आर एफ सी ई हमने किया और इसका नाम दे दिया अकॉर्ड पेज। ठीक है जी, अकॉर्ड पेज को ढूंढेंगे कैसे? अकॉर्ड पेज को हम यहाँ पे जाके और यहाँ पे सिंपली लिखना पड़ेगा अकॉर्ड, तो ये अकॉर्ड पेज हमारा आ गया। ये तो बड़ा ही बेसिक था, ये तो सब आपको आ ही गया होगा। ठीक है जी, अब हमें चाहिए ये वाला अकॉर्डियन वाला। ठीक है, ये कंपोनेंट आ चुका है, आप चाहो तो इसको मॉडिफाई कर सकते हो। देखिए काफ़ी कुछ Code आपके पास है, बट आप फुली कंट्रोल में हो उस Code के कि क्या आपको चाहिए, कैसे चाहिए। तो यूज़ करना बहुत आसान है। बाकी सबको हम कर देते हैं क्लोज, सिर्फ हमारा जो अकॉर्ड पेज है वो हमने खोल रखा है। अब चलते हैं shadcn के पास, देखते हैं कैसे यूज़ करना है। तो यूजेज इसने दे रखा है, दो पार्ट में यूजेज बड़े अच्छे से कॉपी पेस्ट करने को दे रखा है। सबसे पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा जो जो वहाँ पे लिख रखा है। तो react की तो ज़रूरत नहीं है, ये लीजिए इंपोर्ट कर लिया है। इंपोर्ट भी ऑटोमेटिकली क्योंकि configuration में डिफाइंड था तो अपने पास आ गया है। अब बाकी यूज़ कैसे करना है, ये लीजिए, ये कॉपी किया और ये अपने पास आ गया। तो इसमें डिव के अंदर रखें, बाहर रखें, बाहर ही रख लेते हैं, ज़रूरत तो है नहीं। ये लीजिए, तो हमारे पास ये अकॉर्डियन आ गया है। थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लें, ओके, ये लीजिए, थोड़ा सा कंटेंट अलाइन कर देते हैं इसको। थोड़ा सा प्रिटियर कॉन्फ़िगर करना चाहिए था वैसे, ताकि और अच्छे से चीज़ें दिखे, बट ठीक है, चलेगा अभी के लिए। ओके, तो ये देखिए अकॉर्डियन, और यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे देखिए फर्स्ट अकॉर्डियन हमारे पास में आ गया है। अब आपको चाहिए कि नहीं यार ये तो ज़्यादा है थोड़ा सा, मुझे इससे कम चाहिए, तो हम क्या करते हैं, इसको करते हैं कट और यहाँ पे लिख देते हैं एक डिव, और इस डिव के अंदर हम वापस से थोड़ी सी क्लासेस यूज़ कर लेते हैं कि हम इसको करते हैं एक्चुअली में फ्लेक्स और जस्टिफाई सेंटर कर देते हैं। ये लीजिए जस्टिफाई सेंटर, और अलाइन आइटम को भी सेंटर कर देते हैं, आइटम सेंटर। ये लीजिए, इसके अंदर हम एक मेन नाम से बना लेते हैं जिसका थोड़ा सा विड्थ हम रेस्ट्रिक्ट कर लेते हैं। विड्थ हम दे देते हैं, सपोज करिए हार्ड कोडेड दे देते हैं 500 पिक्सल का, और थोड़ी सी पैडिंग भी दे देते हैं, ठीक लगेगा। ये लीजिए, और इसके अंदर हमने अकॉर्डियन डाल दिया अपना। तो अब देखिए हमारे पास शॉर्ट में आ गया। अच्छा, इसकी हाइट हमने नहीं दी, हाइट वैसे हो जानी चाहिए थी, हाइट डैश फुल। ओके, हम्म, अच्छा आई थिंक इसका भी हमें हाइट फुल, हम्म, हाइट का थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा क्योंकि अभी कंटेंट की विड्थ हमारी इतनी है, बट ठीक है आपको दिख रहा है, काम चल रहा है अभी, बाद में डिस्कस कर लेंगे इस पर। तो ये लीजिए आपके पास ये आ गया एप्लीकेशन पूरा का पूरा अकॉर्ड। आपको और अकॉर्ड चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, देखिए अब आपको और अगर चाहिए ना तो आप बड़े ही आसानी से और बना सकते हो। जैसे सपोज करिए इसके अंदर हम बना लेते हैं कुछ FAQ नाम से, और FAQ होगा एक एरे, और इस एरे के अंदर मल्टीपल ऑब्जेक्ट। तो सपोज करिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन और आंसर कुछ देने थे, तो हम यहाँ पे एक की डाल सकते हैं क्वेश्चन, और उसका टेक्स्ट डाल सकते हैं। ये लीजिए टेक्स्ट और कुछ इस तरह से आंसर, जो कि हम आगे जाके करेंगे, ऑब्वियस सी बात है। और ये लीजिए इसका आंसर आपने डाल दिया। तो अभी आपके पास इस तरह से आप और एफ बना सकते हो और आपको करना कुछ नहीं है। चाहो तो ये मेन या चाहो तो ये पूरा का पूरा अकॉर्ड लेके आपको बस एक लूप लगाना है, बस और कुछ भी नहीं है। अपना करली ब्रेस से स्टार्ट करो, F A Q dot map, इतना तो मैं आपको सिखा ही चुका हूँ कि ये सब काम तो आप कर ही सकते हो। कुछ नहीं करना है, मैप लगाना है, मैप के अंदर इटरेट करना है और ये वैल्यूज़ आपको रखनी है। जहाँ पे भी आपको लगे कि यहाँ पे मुझे क्वेश्चन डालना है तो उसको अंदर करली ब्रेसेस लगा के जो मैप से वैल्यू आई है, जो भी आपने उसको बोला है कि क्वेश्चन, तो क्वेश्चन डॉट क्वेश्चन, तो हम इस तरह से अपना कर सकते हैं। तो आई थिंक अब आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया लग रहा होगा। ये मैं इसलिए बेसिक ओवरव्यू बता रहा हूँ क्योंकि आने वाले टाइम में हम काफ़ी कुछ shadcn का यूज़ करेंगे। तो ये हो गया हमारा एक बेसिक अकॉर्डियन जिसको आप ले सकते हो। अब आपको शायद थोड़ा सा एहसास हो रहा होगा कि हम कितनी तरह की चीज़ें और कितने आसानी से ले सकते हैं। जैसे हमारे पास में एक अलर्ट है, ये अलर्ट है बेसिक अलर्ट डायलॉग। अगर आपको चाहिए कि इस तरह से शो डायलॉग आपको चाहिए तो किस तरह से हम ले सकते हैं, वही बड़ा बेसिक है। एक और मैं आपको करके दिखाता हूँ, सारे नहीं करके दिखाऊंगा, चिंता मत करो। ये कॉपी करते हैं एनपीएम पे और चलते हैं वापस से अपने एप्लीकेशन पे और एक और इंस्टॉल करते हैं। तो ये लीजिए हमारा shadcn के अंदर अलर्ट डायलॉग आ गया है। तब तक हम चलते हैं यहाँ पे कि ठीक है, अलर्ट के लिए पहले ये यूजेज कॉपी करना पड़ेगा, यहीं पे कर लेते हैं और इसका भी इंपोर्ट लिख लेते हैं। ये लीजिए इंपोर्ट आ गए आपके सारे के सारे, काफ़ी है क्योंकि अलर्ट डायलॉग अपने आप में थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। इसको करते हैं कॉपी और यहाँ पे आते हैं और इस अकॉर्डियन के मेन के नीचे हम यहाँ पे अपना ये अलर्ट डायलॉग, ऑब्वियसली बात है प्रिटियर कॉन्फ़िगर करना भी मैं आपको बताऊंगा फ्यूचर में, ताकि ये जो चीज़ें इस तरह से दिख रही है इससे थोड़ा सा बेहतर दिखे ये, क्योंकि अभी तो थोड़ा इंडेंटेशन का मामला इनका ख़राब है, बट ठीक है। तो अब आपने देखा ये हमारा ओपन है तो इसको ओपन चाय लिख देते हैं। ये डायलॉग का ट्रिगर है, थोड़ा सा आप देखेंगे इसको तो आपको पता लग जाएगा। और ये आपका अलर्ट का कंटेंट है। इस कंटेंट के अंदर आपके पास यहाँ पे कैंसिल बटन है, यहाँ पे एक कंटिन्यू बटन है। सेव करते हैं, बैक चलते हैं हमारी shadcn के एप्लीकेशन में। ये ओपन चाय है, क्लिक करते ही देखिए आपका अलर्ट बॉक्स आ गया है। यहाँ पे आप कर सकते हैं are you sure want to delete something और कुछ इस तरह से कैंसिल और कंटिन्यू बटन पे आपको जिस तरह से काम चाहिए आप काम में ले सकते हो। तो आई थिंक अब आपको थोड़ा सा आइडिया लग रहा है कि क्यों मैं आपसे कह रहा था कि इतनी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, shadcn में आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है। अच्छा, ये तो था आपका ये बेसिक। आप इस तरह से एस्पेक्ट रेशियो चाहते हैं तो आपको एस्पेक्ट रेशियोज मिल जाते हैं, आपको अवतार चाहिए तो अवतार आपको मिल जाते हैं, बैजेस चाहिए तो इस तरह के बैजेस भी मिल जाते हैं, पूरा का पूरा फुल फ्लेजेड कैलेंडर चाहिए तो हाँ बस कैलेंडर भी आपको मिल जाता है। आप चाहो तो पूरी डेट रेंजेस वगैरह जो सेलेक्ट करना है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए component कैलेंडर जो है ये बिल्ट है react डे पिकर पे, तो ये भी आपको चाहिएगा, ये भी आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये सारे के सारे गाइड्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। आपको कैराउजल चाहिए, ये लीजिए आपके पास कैराउजल है और पूरे आपको और ये कैराउजल जो है पूरा का पूरा बिल्ट है यूजिंग एम्बला कैराउजल लाइब्रेरी पे, तो आपको कैराउजल्स में मिल जाते हैं। वैसे मोस्टली ये सारा काम ऑन द टॉप आपको इसी एप्लीकेशन से ही मिल जाता है, बट कई बार इस तरह की लाइब्रेरीज वगैरह भी और टॉप पे इंस्टॉल करनी पड़ती है, ज़्यादातर तो ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब आपको और क्या चाहिए, आपको ड्रॉर चाहिए इस तरह का, तो आपको ओपन ड्रॉर ये फंक्शनैलिटी चाहिए, आपको बस इंस्टॉल करना है, फंक्शनैलिटी मिल गई है, यूआई आपका बन चुका है, आप फोकस करिए फंक्शनैलिटी पे। इसी तरह से आपको डेट पिकर चाहिए, डेटा टेबल चाहिए कि आपको नहीं मुझे इस तरह की कुछ डेटा टेबल यूज़ करनी है, तो आप डेटा टेबल यूज़ कर सकते हो, आपको सारा का सारा कोड इसी तरह से मिल जाएगा। कस्टमाइज़ करना है, कस्टमाइज़ भी आप कर सकते हो। उसके अलावा देखिए फॉर्म चाहिए तो हमारे पास यहाँ पे पूरा फॉर्म का स्ट्रक्चर है। फॉर्म पे तो हम आने वाले वीडियोस में और चर्चा करेंगे क्योंकि हमें थोड़ी सी जॉड वगैरह पे भी और चर्चा करनी है, बट आपको बेसिक फॉर्म इस तरह से मिल जाता है। ठीक है, थोड़ा सा आप और पढ़ेंगे इसके बारे में तो आपको आइडिया लग जाएगा। लेकिन इन लाइब्रेरीज पे ना एक्चुअली में आप पाँच घंटे का, आठ घंटे का वीडियो इस तरह से कहीं पे भी नहीं देखेंगे, क्योंकि ये लाइब्रेरीज एक्चुअली में जितना मैंने अभी आपको बताया उतना ही समझने लायक है, इसके अलावा और कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है। आपको होवर कार्ड चाहिए तो ठीक है, मुझे होवर कार्ड, इनफैक्ट आपको राइट क्लिक के लिए भी कुछ ऑप्शंस वगैरह यहाँ पे मिल जाते हैं। आई थिंक राइट क्लिक के ऑप्शंस भी अलग अलग नाम है उन सबके, तो सेपरेटर, सूनर, सोनार भी मिल जाते हैं आपको। जैसे आपने टोस्ट मैसेजेस देखे होंगे, जैसे आप शो टोस्ट करेंगे आपको राइट में एक टोस्ट मैसेजेस दिख जाएगा, तो ये फंक्शनैलिटी चाहिए आपको, ये भी मिल जाएगी। उसके अलावा आपके पास टॉगल, टूल ग्रुप, स्लाइडर्स, आपको जो चाहिए इस तरह के स्लाइडर्स भी अवेलेबल है। तो काफ़ी कुछ हमें चीज़ें मिल जाती है। स्क्रॉल एरिया चाहिए आपको, ये लीजिए स्क्रॉल एरिया आपके पास है, सब ऑप्टिमाइज्ड है। रिसाइजेबल भी अभी नए आए हैं यहाँ पे इस तरह के कि आपको रिसाइजेबल कंपोनेंट्स चाहिए इस तरह के, तो वो भी आपको मिल जाते हैं। स्क्रॉल एरिया चाहिए, इनफैक्ट देखा जाए तो बहुत कुछ है। पेजिनेशन से लेके आपको मेन्यू बार चाहिए इस तरह का, वो भी मिल जाता है। आपको नेविगेशन मेन्यू चाहिए पूरा का पूरा, तो वो भी मिल जाता है। आपके ऊपर है आप कैसे कस्टमाइज़ करना चाहें। इंस्टॉलेशन और सब इतना ही है, इसके ऊपर कुछ नहीं है। आपको हर एप्लीकेशन में या फिर हर कंपोनेंट में जाना है, उसको इंस्टॉल करना है। यूजेज के दो पार्ट्स हैं ज़्यादातर सभी में, एक में है क्या क्या इंपोर्ट स्टेटमेंट्स हैं और दूसरे में है क्या एक्चुअली में ट्रिगर्स हैं या फिर क्या उसके कंपोनेंट्स हो रहे हैं। आप चाहे तो बाकी फर्दर और भी गाइड्स देख सकते हैं। बाय द वे ये पूरा का पूरा बिल्ड है रेडिक्स पे। अब तो रेडिक्स भी अपने कंपोनेंट्स दे रहा है, वैसे बाय द वे अडोबे ने भी अपने कंपोनेंट्स निकाले हैं इसी तरह का सेम एप्लीकेशन, बट जितना डेप्थ shadcn के अंदर है उतना अभी तक तो कहीं और नहीं है। थीम्स के भी एग्जाम्पल्स मिल जाते हैं और भी एग्जाम्पल्स मिल जाते हैं आपको, और भी चाहिए कि मुझे इस तरह का एप्लीकेशन, तो ये सब इसी तरह से बनाया गया है। source code भी अवेलेबल है गिटहब पे, तो आप इसी तरह से डैशबोर्ड्स और ये सब बना सकते हो। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा था कि एक्चुअली मैं आपको इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आपको shadcn वगैरह थोड़ा बहुत भी आएगा तो आपकी काफ़ी दिक्कतें हल हो जाएगी इस तरह की कि मुझे कंपोनेंट्स नहीं बन रहे हैं, वो अच्छे नहीं लिख रहे हैं, उसमें डार्क मोड नहीं है। इनफैक्ट कई थीम्स वेरिएंट्स भी हैं। अगर आप जाएंगे यहाँ पे और देखेंगे कि मुझे थीम्स चाहिए तो आपको थीम्स भी मिल जाती है कि मुझे तो नहीं रेड कलर बेसिस थीम चाहिए, मुझे ब्लू कलर थीम चाहिए, मुझे ग्रीन चाहिए, तो आप कस्टमाइज़ कर सकते हो और पूरा उसको Code को कॉपी कर सकते हो। ये रहा आपका पूरा कॉपी Code, ये आपकी सी एस एस फाइल में आप कॉपी कर दो ग्लोबल सी एस एस में, और आपके सारे यहाँ पे इस तरह से वैल्यूज़ आ जाती है। तो वेरिएंट्स बनाना भी कोई खास डिफिकल्ट है नहीं, और आपको इस तरह के वेरिएंट्स कई जगह दिखाई देते हैं, रेड ग्रीन ब्लू ये सब। तो आपको जैसा भी चाहिए आप उसको बना सकते हो और आपकी सी एल आईज वगैरह सब अपडेट हो जाएगी। ओके, सी एल आई अपडेट्स वगैरह बहुत कुछ है इसके अंदर, और कंपोनेंट्स भी है पूरे के पूरे, आपके डॉक्यूमेंटेशन भी है। आई थिंक जितना पॉसिबल था जो कवर करना चाहिए था वो मैंने ऑलमोस्ट सारा आपके लिए इसमें कवर कर दिया है। अब इसके बाद सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, जाना है और एक्सप्लोर करना है। इस वीडियो का कोई गिटहब रिपॉजिटरी नहीं है, क्योंकि ये रिपॉजिटरी में डालने का मतलब है मेरी रिपॉजिटरी फालतू ही एक एक्स्ट्रा बर्डन मैं वहाँ ऐड करूँगा, क्योंकि कुछ ऐसा सब्सटैंशियल था नहीं, सिर्फ हमने कुछ इंस्टॉल करा है, उसको चेक करा है। तो इस तरह की टेस्टिंग फाइल्स काफ़ी बनती रहती है, तो इसलिए ये मत बोलिएगा कि Code फाइल क्या है, क्योंकि कुछ है ही नहीं ऐसा जो मैं आपके साथ शेयर करूँ, बेसिक से तो है सारा का सारा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो ने आपको काफ़ी एक ओवरव्यू दिया होगा थोड़े से एडवांस चीज़ों का, कि nextjs भी इतना डिफिकल्ट नहीं है और shadcn तो अपने आप में बहुत अच्छी चीज़ है और यूज़ कीजिएगा इसको। बाय द वे आप इसको कोर react में भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसको चाहें तो nextjs में भी यूज़ कर सकते हैं, वीट में भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको इस तरह का और ट्यूटोरियल चाहिए कि नहीं हमें वीट का थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे दो, तो वो भी दे देंगे आपको, इसमें कौन सी बात है। तो कमेंट्स का टारगेट मत भूलिएगा, प्लीज़ कमेंट्स करिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, वही एक मात्र मेरा मोटिवेशन है जो इस तरह के वीडियोज़ एक्स्ट्रा टाइम में मुझे बनाने के लिए मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ सपोर्ट करिएगा उसमें। और थैंक यू सो मच. और इसी तरह से मिलते हैं अगले किसी वीडियो के अंदर, और बहुत सारी चीज़ें जाननी है, बहुत सारी एप्लीकेशन बिल्ड करनी है, तो बड़ा ही फैंटास्टिक फ्यूचर रहने वाला है। सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।